नमस्कार दोस्तों, Sanjay maurya की एग्रीकल्चर फ़ार्मिंग में आपका स्वागत है। और टमाटर हिमशिखर है वैरायटी सिंजेंटा कंपनी की। और दोस्तों, मैं आपको वीडियो में पूरी जानकारी बताऊंगा। इसे पूरी जानकारी को प्राप्त करने से पहले मेरे वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब करें और शेयर करें ताकि आपको अच्छी अच्छी नई नई जानकारी प्राप्त होती रहे। ये हमारे टमाटो की खेती और इसमें फल जो है देखिए एक पकना चालू होने लगा है। पहले कुछ दो चार कैरेट टूट चुकी हैं और फिर चार पाँच कैरेट पका हुआ लगा है। मैंने इसमें जिसके पहले जो है आपको बता दें लगाया था, पिछले वीडियो में बता चुका हूँ कि इसमें पर टंकी में एक ग्राम टू फोर डी जो फूल फल को बढ़ते, लेकिन फिर भी इतनी ठंड के कारण कुछ फूल मर गए हैं। फिर भी देखिए लगा देने का फ़ायदा ये हुआ कि ये वाली फल जो हैं ये वाली बच गई हैं, बाकी ये वाला फल जो है मर गया है और ये वाली फलियां बच गई। इसे क्या होता है कि टेम्परेचर के हिसाब से फोर डी लगाना अनिवार्य होता है और ताकि फल फूल बढ़िया अच्छे से निपटे और फलियां निपटे। और इसमें ईसा बियान टॉनिक जो आती है सिंजेंटा कंपनी की, उसको और फोर डी वन ग्राम पर टंकी के हिसाब से लगाया था, जिससे इसमें जो है अच्छी देख रेख हुई है और बढ़िया प्रोडक्शन भी आया है, फल का साइज़ भी आया है। जो फोर डी को लगाने से फल का साइज़ भी बढ़ता है। ये नहीं कि केवल ही फूल को ही निपटाए, बाकी जो है फल भी पेड़ के हिसाब से अच्छा है, देख पा रहे हैं। और नीचे से ऊपर तक फल भी जो है ये देखिए निपट रहा है। अगर टू फोर डी नहीं लगी होती और टॉनिक नहीं लगाते तो ये वाले जो फल गुच्छे दिख रहे हैं आपको, ये वाले नहीं मिल पाते हैं। ये देखिए ऊपर के जो ये सभी सबसे बड़ा फ़ायदा होता है टू फोर डी लगाने का समय जो है पंद्रह दिसंबर से जनवरी के बीच में लगे, जब कस के ठंडी हो तो इसमें क्या होता है कि फोर डी से पेड़ को गर्मी मिलती है, इससे फल और पेड़ सब भी में प्रोडक्शन अच्छा आने लगता है और पेड़ को कोई दिक्कत नहीं होता है। अब इसमें देखिए ये पीली पाती हो रही हैं, तो इसको मैंने प्लांटिक्स ऐप से चेक किया तो उसमें मैग्नीशियम और कैल्शियम की कमी बता रहे हैं, तो इसका छिड़काव कराया जाएगा कल, क्योंकि मैग्नीशियम और कैल्शियम की कमी के कारण ही ये पत्तियां पीली पड़ रही हैं, झुलसा टाइप में आ रहा है। और फल का प्रोडक्शन भी ठीक है, इस प्रकार से आया है।
इसलिए दोस्तों, पूरा वीडियो देखो, देखें, समझें, जानकारी लें। और एक बार आपको बताओ चाहूँगा मैं, अभी तक मैंने इसमें विशेष खाद नहीं दिया है, क्योंकि हम जैविक का ज़्यादा प्रयोग करते हैं। जैविक खेती जो है अच्छा काम करती है। ऑर्गेनिक जो खेती और रासायनिक उर्वरकों से और जैविक उर्वरकों में बहुत बड़ा फ़र्क है। जैविक खेती करने से हमारे खेत को बल मिलता है और साथ ही में इसमें केचुए जो होते हैं, किसान के मित्र बोले जाते हैं, वो भी लुप्त नहीं होते हैं, बरकरार बने रहते हैं, उनकी संख्याएँ बढ़ती हैं। ताकि केचुए का काम ये होता है कि किसान का साथी बोला इसलिए जाता है क्योंकि वो मिट्टी को बराबर पलटने का काम करते हैं। जब मिट्टी को पलटते रहते हैं तो मिट्टी मेरी उपजाऊ बनती रहती है, कठोर नहीं होती है। इसीलिए हमने ऑर्गेनिक के खेती ज़्यादा करता हूँ, जैविक चीज़ें डालता हूँ। इसमें अभी तक मैंने चार बीघा का लमसम प्लॉट है हमारा, इसमें हमने मात्र पच्चीस किलो यूरिया और पच्चीस किलो डीएपी डाला है। इसके अलावा मैंने एक दाना किसी चीज़ का नहीं डाला है। बाकी कैल्शियम, सल्फ़र ये चीज़ें डालते हैं। कैल्शियम जो रासायनिक खाद है उसमें मैं बहुत कम प्रयोग करता हूँ, क्योंकि हमें इससे फ़ायदा ये रहता है कि हमारी फ़सल जो शुरू से आखिरी तक जो चलती है, बरकरार अच्छी बनी रहती है। इसका प्रयोग जब हम करते हैं, जब हमें लगता है कि इसको अब देना चाहिए, उसी प्रकार से मैं देता हूँ। ज़्यादा इसमें मैंने रासायनिक खाद का नहीं प्रयोग करता हूँ खेती में, क्योंकि खेती से उपजाऊ बनती है और मज़बूत बनती है और इससे खेत में कोई दिक्कत परेशानियाँ नहीं आती हैं। इसलिए दोस्तों, मैं वीडियो को देखने के लिए मेरे वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब करें, ताकि आपको अच्छी अच्छी जानकारी प्राप्त होते रहे। आज के लिए बस इतना ही। अगले वीडियो के लिए वीडियो को लाइक और शेयर सब्सक्राइब करें। फिर से बोल दिया, मेरा मोबाइल नंबर तिरसठ अट्ठासी इक्यासी सत्तावन छियालीस, ग्राम राजपुर पूर्वी, Udaipur purvi, पोस्ट सोरसा मिश्रिक सीतापुर।